तो गाइस आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप कैसे अपनी minecraft bedrock edition और पॉकेट एडिशन के अंदर अपने iron farm को फिक्स कर सकते हो। और हाँ गाइस, इस वीडियो को देखने के बाद आप अपने iron farm को बिल्कुल 100% यहाँ पे फिक्स कर दोगे। मैं आज की वीडियो में आपको जितने भी इशू हैं iron farm के, सारे के सारे इशू को यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। तो गाइस यार, जो मेनली सबसे पहला इशू iron farm के अंदर आता है वो है कि आपके फार्म के अंदर यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन ही नहीं होता है। अब आपके iron farm में यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन क्यों नहीं होता है, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एक्चुअली में iron farm यहाँ पे वर्क कैसे करता है। अगर आपको ये पता चल गया ना कि iron farm यहाँ पे कैसे वर्क करता है, तो आप यहाँ पे अपने फार्म को इजीली फिक्स कर सकते हो। तो गाइस यार देखो, iron farm को वर्क कराने के लिए आपको मिनिमम यहाँ पे 20 बेड चाहिए रहते हैं और मिनिमम आपको यहाँ पे 10 विलेजर चाहिए रहते हैं। अगर आपके iron farm के अंदर ये दोनों चीज यहाँ पे मौजूद रहती हैं तब आपका iron farm यहाँ पे वर्क करता है। बट गाइज आपको ये भी ध्यान रखना है कि आपके iron farm में यहाँ पे देखो इस टाइप का ग्रीन कोट वाला विलेजर नहीं होना चाहिए, वरना आपका iron farm यहाँ पे वर्क नहीं करेगा। तो मैं इस वाले विलेजर को यहाँ पे मार देता हूँ। आपको ऐसे विलेजर चाहिए हैं जिनसे आपने कभी कोई भी ट्रेड वगैरह ना की हो। हाँ, ऐसे विलेजर चल जाएंगे जो यहाँ पे जॉब वगैरह कर रहे हो, लेकिन आपने उनसे कभी भी कोई भी ट्रेड वगैरह ना की हो। अगर आपने किसी विलेजर से यहाँ पे ट्रेड कर ली है तो उस टाइप के विलेजर यहाँ पे नहीं चलेंगे। उसमें देखना इस टाइप का ब्लू टाइप का इफेक्ट आता है अगर आपने जिस भी विलेजर से यहाँ पे ट्रेड करके रखी हुई है। और हाँ, आप ऐसे विलेजर को भी ला सकते हो जिसने अभी तक कोई भी यहाँ पे जॉब वगैरह ना ली हो। और आपको ध्यान रखना है कि आपको बेबी विलेजर को अपने फार्म के अंदर नहीं लाना है, बेबी विलेजर को पहले बड़ा कर लेना तभी उसको अपने फार्म के अंदर यहाँ पे लाना। तो ठीक है गाइस, चलो अभी मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से आपके iron farm में यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होता है। तो देखो अभी मेरे पास 20 बेड है और मिनिमम यहाँ पे 10 विलेजर है। तो जैसे ही मैं इनको जॉब दूंगा ना तो यहाँ पे देखना आयरन गोलम स्पॉन होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और हाँ गाइस, अभी देखो मैं यहाँ पे गलती कर रहा हूँ, ठीक है। मैं अभी आपको बताता हूँ कि मैंने यहाँ पे क्या गलती की है। अभी मैंने गलती क्या की, मैंने जो अपने जॉब ब्लॉक है ना, मैंने यहाँ पे रैंडमली किसी भी विलेजर के यहाँ पे सामने रख दिए हैं। अभी ऐसे में क्या होगा गाइस, यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन नहीं होगा। अब वो स्पॉन क्यों नहीं होगा, इससे आपको आपकी दूसरी गलती भी यहाँ पे पता चल जाएगी। अभी क्या होता है गाइस, जब भी हम किसी विलेजर के सामने यहाँ पे जॉब ब्लॉक वगैरह रखते हैं ना, सबसे पहले तो मैं सारे के सारे जॉब ब्लॉक यहाँ से तोड़ देता हूँ। और हाँ गाइस देखो, जो इस टाइप के विलेजर रहते हैं ना, आपको इन्हीं टाइप के विलेजर को अपने फार्म के अंदर यहाँ पे लाना है। हाँ तो मैं क्या बोल रहा था गाइस, देखो अभी जैसे मैंने इस वाले विलेजर के सामने ये वाला जॉब ब्लॉक रखा ना, लेकिन देखो जॉब ब्लॉक किस वाले विलेजर ने लिया, ये वाला विलेजर। तो ठीक है, अभी इसके सामने ये वाला जॉब ब्लॉक तो है तो ये तो वर्क करेगा, लेकिन सपोज मैं इस वाले विलेजर के सामने यहाँ पे जॉब ब्लॉक रख देता हूँ, ठीक है। तो देखो कैच किसने किया, इस वाले विलेजर ने इस वाली जॉब को कैच किया, लेकिन ये वाला जॉब ब्लॉक है ना इस वाले विलेजर के जस्ट सामने नहीं रखा है, इस वजह से ये इस पे वर्क नहीं कर पाएगा और इस वजह से आपका आयरन गोलम यहाँ पे स्पॉन नहीं होगा फार्म के सामने। तो आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे देखो इस तरीके से जॉब ब्लॉक रखना है। इसने देखो यहाँ पे जॉब ले ली और इसके पास पार्टिकल भी आ गए हैं, तो आपको इस जॉब ब्लॉक को तोड़ना है और इसके जस्ट नीचे यहाँ पे रख देना है। अभी फिर सेम आपको फिर से स्टेप करनी है, यहाँ पे एक और जॉब ब्लॉक को रखा। अभी देखो इस वाले बंदे ने यहाँ पे जॉब ले ली है, फिर से इसको तोड़ा और इस वाले बंदे के सामने आपको यहाँ पे रख देना है, ठीक है। अभी सेम आपको फिर से यहाँ पे जॉब ब्लॉक को रखना है। अभी देखो उस वाले बंदे ने यहाँ पे जॉब ले ली। तो आपको ऐसे ही करके है ना सभी बंदों को यहाँ पे फटाफट से जॉब दे देनी है। अभी देखना यहाँ पे आयरन गोलम पक्का स्पॉन हो जाएगा। तो ये देखो गाइस मैंने सभी बंदों को यहाँ पे जॉब दे दी है। अभी देखना थोड़ी देर बाद यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन हो जाएगा। और ये देखो गाइस बोलने की देरी नहीं और आयरन गोलम भी यहाँ पे स्पॉन हो गया है। तो गाइस अभी आप समझ गए हो कि किस तरीके से अपने फार्म के अंदर यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होता है। तो गाइस अगर यहाँ पे टेन विलेजर रहेंगे और मैक्सिमम ट्वेंटी बेड रहेंगे तो एक आयरन गोलम स्पॉन होगा। वहीं अगर ट्वेंटी बेड रहेंगे और ट्वेंटी विलेजर रहेंगे तो यहाँ पे दो आयरन गोलम स्पॉन होंगे। तो चलो अभी मैं इसको मार देता हूँ। अभी देखना फिर से यहाँ पे थोड़ी देर बाद कोई ना कोई आयरन गोलम वगैरह स्पॉन हो जाएगा। ये देखो गाइस यहाँ पे स्पॉन हो गया, बोलने की देरी भी थी यहाँ पे। तो अब ये समझ गए कि आपका iron farm यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है। तो चलो अभी मैं यहाँ पे टेन विलेजर है ना, अभी मैं यहाँ पे ट्वेंटी विलेजर कर देता हूँ, देखना फिर यहाँ पे दो आयरन गोलम यहाँ पे स्पॉन होंगे। और ये लो गाइस इस तरीके से मैंने यहाँ पे ट्वेंटी विलेजर ऐड कर दिया और यहाँ पे दो आयरन गोलम स्पॉन हो गए। देखो जैसे मैं यहाँ पे आयरन गोलम को मारूंगा कोई ना कोई यहाँ पे एक और आयरन गोलम स्पॉन हो जाएगा। चलो मैं सारे आयरन गोलम को आसपास के एरिया को मार देता हूँ। ये देखो यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होना स्टार्ट हो गए हैं। देखो अभी एक हो गया, अभी देखना दूसरा आयरन गोलम भी स्पॉन हो जाएगा थोड़ी देर में। ये देखो गाइस एक आयरन गोलम यहाँ पे स्पॉन हो गया, अभी देखना थोड़ी देर में यहाँ पे एक और आयरन गोलम स्पॉन हो जाएगा। ये देखो गाइस यहाँ पे एक और आयरन गोलम स्पॉन हो गया। मैं वेदर क्लियर करने जा रहा था, इतने में ये स्पॉन हो गया यहाँ पे। तो आप अभी समझ सकते हो कि किस तरीके से आपका iron farm यहाँ पे वर्क करता है। और हाँ गाइस अगर फिर भी आपका iron farm यहाँ पे वर्क ना करे ना, तो आपका एक और मेथड है कि आप यहाँ के जितने भी बेड है ना इनको यहाँ पे तोड़ देना और आपको है ना फिर दोबारा से क्या करना है, सारे के सारे बेड यहाँ पे दोबारा से प्लेस करना है और मेक श्योर कर लेना कि आपके जितने भी आयरन गोलम है यानी आपके जितने भी विलेजर है ना वो यहाँ पे बेड से लिंक हो जाए। और हाँ बेड तोड़ने के बाद गाइज आपको जितने भी वर्क स्टेशन है ये भी सारे यहाँ से तोड़ देने हैं, ये भी आपको यहाँ पे दोबारा से प्लेस करने पड़ेंगे। तो ठीक है गाइज इतना होने के बाद फिर सिंपली आपको देखो इस तरीके से यहाँ पे बेड प्लेस करना है और आपको मेक श्योर करना है कि आपके जितने भी विलेजर है ना वो आपके यहाँ पे बेड से इस तरीके से लिंक हो जाए। देखो वो वाला विलेजर भी लिंक हो गया, अभी ये वाला विलेजर भी लिंक हो गया। आपको इसी तरीके से सारे विलेजर को यहाँ पे चेक कर लेने की इनके ऊपर देखो इस तरीके से ग्रीन पार्टिकल आ जाए। तो गाइज इतना होने के बाद भी अगर आपका यहाँ पे फार्म वर्क नहीं करता है ना, तो तीसरी आपकी सबसे बड़ी मिस्टेक होती है कि आपने अपने फार्म को यहाँ पे किसी विलेज, विलेजर या बेड किसी के पास आपने इस फार्म को यहाँ पे बना दिया होगा। अगर सपोज आपका यहाँ पे iron farm है और इस तरीके से यहाँ पे कोई भी बेड वगैरह रखा रहेगा ना, तो आपका जो यहाँ पे कोई विलेजर है ना वो उस वाले बेड से यहाँ पे लिंक हो जाएगा। और ऐसे में क्या होता है गाइस, जब ये लिंक होगा ना, तो मैं आपको इस तरीके से बताऊं, सपोज आपका एक बेड यहाँ पे इस तरीके से रखा है, ठीक है, ये देखो यहाँ पे एक विलेजर इस तरीके से लिंक हो गया यहाँ पे, और इसके लिंक होने की वजह से क्या होता है कि जो आपका आयरन गोलम है ना वो आपके iron farm में स्पॉन होने की जगह यहाँ पर स्पॉन होने लगता है। इस वजह से आपका जो iron farm है वो यहाँ पे ब्रेक कर जाता है। तो आपको मेक श्योर कर लेना कि आपके एरिया के पास यहाँ पे कोई भी बेड विलेजर कोई भी नहीं होना चाहिए। अगर यहाँ पे विलेजर रहता है ना तो क्या होता है कि जो आपका यहाँ पे कहीं बाहर विलेजर रहेगा वो इन वाले बेड से या इन वाले वर्क स्टेशन से लिंक हो जाता है, उस वजह से भी आपका आयरन गोलम यानी iron farm यहाँ पे वर्क नहीं करता है। तो आपको मेक श्योर कर लेना है मिनिमम यहाँ पे हंड्रेड ब्लॉक का डिस्टेंस होना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं आपको बोलता हूँ कि आप यहाँ पे 150 ब्लॉक का डिस्टेंस यहाँ पे मेंटेन करके रख लेना, किसी भी बेड, विलेजर, विलेज किसी से भी। अगर गाइज इतना होने के बाद भी अगर आपके यहाँ पे iron farm वर्क नहीं कर रहा है तो चौथी आपकी सबसे बड़ी गलती क्या है कि आपने अपने iron farm को यहाँ पे किसी केव वगैरह के पास बना दिया है। अपने iron farm को किसी इस तरीके से देखो, यहाँ पे कोई गड्ढा होता है या ये तो खैर थोड़ा सा दूर है, ये कोई गड्ढा है ना आपके जस्ट फार्म के नीचे है। सपोज आपने यहाँ पे फार्म बना दिया लेकिन आपके जस्ट फार्म के नीचे यहाँ पे कोई बड़ी सी केव वगैरह है। अगर गाइज इतना होने के बाद भी अगर आपके यहाँ पे iron farm वर्क नहीं कर रहा है तो चौथी आपकी सबसे बड़ी गलती क्या है कि आपने अपने iron farm को यहाँ पे किसी केव वगैरह के पास बना दिया है। चलो देखो यहाँ पे कोई केव है लेकिन ये काफी ज्यादा दूर है आपके iron farm से, तो इसमें तो यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं जाएगा। लेकिन सपोज आपने यहाँ पे एक iron farm बनाया और इसके जस्ट नीचे यहाँ पे कोई केव वगैरह है, तो क्या होता है कि आयरन गोलम आपके iron farm में स्पॉन होने की जगह उस वाली केव के अंदर स्पॉन होने लगता है और फिर वो मरता नहीं है और वहीं पे स्पॉन होके वहीं पे रहा आता है। जिस वजह से मैंने बताया था कि जब तक यहाँ पे दो आयरन गोलम रहेंगे तो कोई आयरन गोलम से स्पॉन होगा नहीं, क्योंकि मैक्सिमम ये दो iron golem at the time spawn कर सकता है। तो वो आयरन गोलम मरेगा नहीं, तो उस वजह से यहाँ पे कोई और आयरन गोलम इस फार्म के अंदर स्पॉन नहीं होगा। तो आपको मेक श्योर करना है कि जब भी आप iron farm वगैरह बनाओ तो उसके नीचे कोई केव वगैरह ना हो। अगर आपके iron farm के नीचे कोई केव वगैरह है तो उसको पैक कर देना या वहां पे लीव वगैरह प्लेस कर देना, जिससे वहां पे कोई भी मॉब वगैरह या कोई भी आयरन गोलम वगैरह स्पॉन ना हो सके। तो गाइज अगर आपने इतनी चीज अपने iron farm के अंदर कर ली तो फिर आपके iron farm के अंदर हंड्रेड परसेंट यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होना स्टार्ट हो जाएगा। और हाँ गाइस, कई लोग यहाँ पे इस तरीके से बॉक्स वाले iron farm बनाते हैं, यानी जिसके अंदर इस तरीके से ऐसा बॉक्स रहता है कुछ इस तरीके से, और फिर यहाँ पे इस तरीके से वर्क टेबल वगैरह इस तरीके से लगा रहता है और इसके अंदर यहाँ पे बेड रहता है, तो उनके अंदर यानी इस तरीके से इसके अंदर यहाँ पे विलेजर रहता है, तो उन वाले iron farm के अंदर यहाँ पे कोई भी इशू नहीं जाएगा, क्योंकि यहाँ पे तो विलेजर डायरेक्टली इनसे लिंक होकर काम करने लगेंगे। अगर इनमें भी प्रॉब्लम जा रही है तो अपने जो जितने भी वर्क स्टेशन और बेड है उनको यहाँ पे दोबारा से तोड़ के प्लेस कर देना, तो आपका ये इशू यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा। तो गाइज अगर इतना सब होने के बाद भी आपका iron farm यहाँ पे वर्क नहीं करता है ना, तो आपने शायद ये पांचवी गलती की होगी जो कि बहुत कम लोग यहाँ पे करते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको वो वाली गलती यहाँ पे बता देता हूँ। तो गाइज जो सिक्स्थ सबसे बड़ी गलती है ना, वो है यहाँ पे गलत वर्क स्टेशन को यूज करना। वैसे तो ये गलती बहुत कम लोग करते हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे कौन सा वर्क स्टेशन आपको अपने iron farm के अंदर यहाँ पे यूज करना चाहिए। तो ये जो रेड लाइन वाले वर्क स्टेशन दिख रहे हैं ना, जिसमें आपका लाइब्रेरियन, फिशरमैन और आपका फार्मर आता है, ये वाले जो वर्क स्टेशन के जो विलेजर हैं वो यहाँ पे थंडरस्टॉर्म और रेनी सीजन के टाइम पे वर्क नहीं करते हैं। तो अगर आपके वर्ल्ड में यहाँ पे रेनी सीजन और थंडरस्टॉर्म होती है ना, तो आपका iron farm यहाँ पे वर्क नहीं करेगा, इसलिए आपको ये वाले वर्क स्टेशन यहाँ पे यूज नहीं करने हैं। ये वाले वर्क स्टेशन में प्रॉब्लम क्या है, ये तो वर्क कर जाते हैं, बट इसमें क्या होता है कि कभी कभी है ना आपके विलेजर यहाँ पे ग्लिच करके यहाँ पे इस फार्म से बाहर निकल जाते हैं और आपका फार्म यहाँ पे ब्रेक हो जाता है। इस वजह से इन वाले वर्क स्टेशन को भी हमें यूज नहीं करना चाहिए। अब जो बाकी के सिक्स वर्क स्टेशन बचे हैं ना, इनमें से आप कोई सा भी वर्क स्टेशन अपने iron farm के अंदर यूज कर सकते हो।
और इनमें से भी जो सबसे ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं ना, वो है यहाँ पे फ्लचिंग टेबल, क्योंकि इसको बनाना काफ़ी ज़्यादा ईजी और सिंपल होता है। तो गाइज ये तो बात हो गई कि आपके iron farm में यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन क्यों नहीं होते हैं। तो चलो अभी नेक्स्ट बात करते हैं कि आपके iron farm में यहाँ पे आयरन गोलम तो स्पॉन होते हैं, लेकिन वो यहाँ पे बाहर तरफ स्पॉन होते हैं, यानी फार्म के अंदर नहीं होते, फार्म के बाहर यहाँ पे स्पॉन हो जाते हैं। तो चलो गाइज इसको मैं यहाँ पे दो तरीके के सिचुएशन में बताता हूँ। तो सबसे पहले तो कई लोग यहाँ पे फार्म बनाते हैं जिसमें यहाँ पे जमीन के नीचे यहाँ पे आयरन गोलम इस तरीके से किल होते हैं। रेफरेंस के लिए आप ये थंबनेल में फोटो देख सकते हो कि इस तरीके के iron farm की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। और दूसरा लोग बनाते हैं इस तरीके के हवा में iron farm. रेफरेंस के लिए भी आप इस तरीके के थंबनेल की फोटो देख सकते हो जिससे आप समझ सकते हो। तो देखो गाइस, जो इस तरीके से जमीन के गड्ढे के अंदर iron farm बनाते हैं ना, उनके क्या होते हैं कि जो आयरन गोलम है वो यहाँ पे इस तरीके से अंदर ना स्पॉन होकर यहाँ पे बाहर स्पॉन होने लगते हैं। तो इसका एक सिंपल सा फिक्स है, आपको देखो आपके बाउंड्री के चारों तरफ आपको इस तरीके से यहाँ पे स्लैब को प्लेस कर देना है, ठीक है गाइस। लेकिन स्लैब में भी गाइस कभी कभी प्रॉब्लम ये जाती है कि आयरन गोलम बाहर स्पॉन हो जाते हैं कुछ ना कुछ ग्लिच करके। तो स्लैब से अच्छा बेस्ट मेथड है कि आप यहाँ पे चारों तरफ इस तरीके से लीफ वगैरह को प्लेस कर दो, तो आपके आयरन गोलम यहाँ पे बाहर स्पॉन होना बंद हो जाएंगे। अगर फिर भी बाहर स्पॉन होते हैं ना, तो आप थोड़ा और इसको और पीछे तक यहाँ पे इस तरीके से लीफ को लगा देना ताकि आयरन गोलम यहाँ पे बाहर स्पॉन ना हो सके, कुछ इस तरीके से गाइस, ठीक है। अगर आपने इस तरीके से ऊपर वाला iron farm बनाया कि आपका जो iron farm है ऊपर तरफ है, तो उसमें प्रॉब्लम क्या जाती है कि कभी कभी गोलम है ना यहाँ पे कॉर्नर पे स्पॉन हो जाते हैं, क्योंकि आपका सपोज यहाँ पे किलिंग चेम्बर है और उसके कॉर्नर पे गोलम स्पॉन हो जाते हैं। तो आप यहाँ पर भी इस तरीके से स्लैब प्लेस कर सकते हो या यहाँ पे आप इस तरीके से लीफ को प्लेस कर सकते हो। और मैं तो बोलता हूँ कि आप लीफ को प्लेस करना, क्योंकि स्लैब में कभी कभी इस तरीके से ग्लिच वगैरह हो जाता है। और हाँ गाइस, चलो यहाँ पर भी स्पॉन नहीं होता है कॉर्नर पे, तो कभी कभी क्या होता है कि आपके जो आयरन गोलम है वो ऊपर स्पॉन होने की जगह यहाँ पे नीचे स्पॉन हो जाते हैं। तो आपने इस पे क्या गलती की होती है कि आपने है ना ज्यादा हाइट पे iron farm को नहीं बनाया होता है, उस वजह से गोलम नीचे स्पॉन होने लगते हैं। तो आप क्या करना है, नीचे का जो बेस है उसको यहाँ पे क्लियर कर देना, जिससे नीचे यहाँ पे आयरन गोलम स्पॉन होना बंद हो जाएंगे। अगर फिर भी आयरन गोलम वगैरह स्पॉन हो रहे हैं तो आप सिंपली है ना आप अपने बेस के नीचे भी इस तरीके से यहाँ पे पूरे में लीफ का एक प्लेटफॉर्म बना देना, जिससे आपके यहाँ पे आयरन गोलम नीचे स्पॉन होना बंद हो जाएंगे। तो गाइज यही था एक सिंपल सा फिक्स आपके iron farm के लिए। अगर इन सब मेथड करने के बाद भी अगर आपका आयरन गोलम यहाँ पे स्पॉन नहीं होता है या फार्म के बाहर स्पॉन होता है, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में नीचे बता देना, तो मैं आपकी प्रॉब्लम सॉल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। बाकी अगर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।